हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे education with sahil जहाँ। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे UP B.Ed Entrance Exam, जो आज यानी कि 9 अगस्त को आपका पेपर हुआ है एंट्रेंस एग्जाम का। फुल आंसर की हम लोग इसमें देखेंगे। आप लोग भी एग्जाम अगर दे के आएँ तो आप लोग आंसर अपना चेक कर लें, आप लोग जो जो क्वेश्चंस करके आए थे। अगर कंफ्यूजन है कि हमारा कौन सा गलत हुआ है कौन सा सही हुआ, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। सटीक आंसर की मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम जीके पार्ट को डिस्कस करते हैं। आप लोग देख सकते हैं सबसे पहला क्वेश्चन था जीके में पूछा गया था, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, डोंगरी किस राज्य की भाषा है? ठीक है, डोंगरी ये जम्मू कश्मीर राज्य की भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत के मेट्रोमैन किसे कहा जाता है? देखिए भारत के मेट्रोमैन कहा जाता है श्रीधरन को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? ठीक, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर। इस क्वेश्चन को मैंने करवाया था और ये क्वेश्चन भी करवाया था। ठीक, तो दो क्वेश्चन हो गए मेरे। अगर आप लोग भी मेरे जीके की सारी सीरीज देखे होंगे तो आप लोग कम से कम 20 क्वेश्चंस अप्रॉक्स करके आए होंगे, उसी से ज़्यादातर क्वेश्चंस आए थे जो मैंने लूसेंट के निचोड़ से करवाए थे। तो आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एग्जाम हो गया है। आगे की अब आपकी जो प्रक्रिया होती है काउंसलिंग एडमिशन से रिलेटेड वीडियो अब मैं लाऊंगा, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री, इसको भी मैंने बताया था फ्रेंड्स। अगर आप लोग मुझे कंटिन्यू फॉलो करते चले आ रहे हैं, केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री मैंने बताया था कि ना 28 राज्यों की राजधानी और मुख्यमंत्री के नाम याद कर लीजिए। देखिए आ गया क्वेश्चन है पिनरई विजयन, प्रेजेंट टाइम पे वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। ठीक, तीन क्वेश्चन हो गया मेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है भारत की पहली महिला महानिदेशक। ठीक, यहाँ पे महानिदेशक पूछा गया तो भारत की पहली महिला महानिदेशक हैं कंचन चौधरी भट्टा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको भी मैंने करवाया था। तो चौथा क्वेश्चन मेरा हो गया, 1907 ईस्वी में इसका अधिवेशन हुआ था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत को कितने पिन कोड में बांटा गया है? ठीक, देखिए भारत तो को 9 पिन कोड में बांटा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया था बुक से, जो कि इसको भी मैंने करवाया था, स्पेशल मैंने इसको करवाया था। ठीक, माई कंट्री माई लाइफ के लेखक कौन है? लाल कृष्ण आडवाणी। ठीक है, इसके लेखक कौन है? माई कंट्री माई लाइफ के लेखक हैं लाल कृष्ण आडवाणी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था गंगा नदी कितने राज्यों से होकर बहती है? ठीक, गंगा नदी कितने राज्यों से होकर बहती है? 5 राज्यों से होकर गंगा नदी बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था प्रथम भारतीय महिला आईपीएस। ठीक, यहाँ पे प्रथम आईपीएस पूछा गया था। ठीक, तो प्रथम जो इंडियन आईपीएस हैं वो हैं किरण बेदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता है? Very very most important question था, इसको भी मैंने करवाया था। 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है भारतीय संविधान में। ठीक है, इसका जो बाईस वाला ऑप्शन सही हो जाता, ठीक है। आप लोग जो करके आए हो आप लोग बताइएगा। फ्रेंड्स आपके जितने भी क्वेश्चन सही हुए हों फर्स्ट एंड सेकंड टोटल मिला के, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना अपना स्कोर जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको कैसे कैटेगरी में कॉलेज मिल सकता है, आपके अपने ही डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा कॉलेज या दूसरे डिस्ट्रिक्ट में मिल सकता है। तो आप लोग अपना क्वेश्चंस जरूर बताइएगा कि कितने क्वेश्चंस आप लोग अटेम्प्ट करके आए हैं और कितने करेक्ट हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ट्रॉफी से, ये भी क्वेश्चंस मैंने करवाया था, देख सकते हैं आप, देवधर ट्रॉफी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैंने बता दिया ट्रॉफी से क्वेश्चन आएगा क्रिकेट से संबंधित, ठीक। उसके बाद है यूपी में कितने जिले हैं, पचहत्तर जिले, ये तो आपको आंख मूंद के करके आए गए हैं, ठीक है। सतलज का प्राचीन नाम है, देखिए सतलज का प्राचीन नाम क्या है, सतुद्री नदी, ठीक है, ये पूछा गया था, थोड़ा हट के क्वेश्चन है तो कंफ्यूजन हुआ होगा इसमें, तो इसको मैंने नहीं करवाया था ना इसको मैंने पढ़ा था अभी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कोलकाता से दिल्ली राजधानी कब स्थानांतरित की गई थी, यानी कि पहले जो भारत की राजधानी कोलकाता थी, दिल्ली कब स्थानांतरित की गई थी, उन्नीस सौ ग्यारह में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के पद पर सबसे पहले शपथ कब ली थी, ठीक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बने थे प्रधानमंत्री तो उन्होंने जब शपथ लिए थे कब लिए थे, छब्बीस मई दो हज़ार चौदह को लिए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत में संविधान कब लागू हुआ, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत में संविधान लागू हुआ था, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन से पूछा गया करीब चार चार क्वेश्चन पूछा गया कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा साइंस से आपका आ गया क्वेश्चन कि वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है, ठीक, तो तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है, ठीक है, वायु में ध्वनि की चाल। उसके बाद है अरुण जेटली स्टेडियम कहाँ पे स्थित है, करंट से आपका क्वेश्चन आ गया। देखिए अभी जो ये फिरोज शाह कोटला स्टेडियम था ये शायद, और इसको परिवर्तित कर दिया गया था अरुण जेटली स्टेडियम नाम से, तो ये दिल्ली में स्थित है, ठीक, इसके नाम में परिवर्तन किया गया था अभी जब अरुण जेटली जी का निधन हुआ था, वित्त मंत्री थे। उसके बाद ये क्वेश्चन मैंने इसको करवाया था, सीस्मोग्राफ किसके अध्ययन में काम आता है ये, तो भूकंप की तीव्रता के अध्ययन में ये काम आता है, ठीक। उसके बाद पूछा गया था क्वेश्चन शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है आपकी लीवर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नई शिक्षा नीति किसकी समिति यानी कि अध्यक्ष कौन थे उसके, के कस्तूरी इसके अध्यक्ष थे जब नई नई शिक्षा नीति अभी हुई थी, उसके समिति के अध्यक्ष के कस्तूरी थे, ठीक। उसके बाद वर्ल्ड बैंक, इसको मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जरूर आएगा क्वेश्चन, पिछली बार डब्ल्यू एच ओ का पूछा गया था, इस बार वर्ल्ड बैंक का पूछ लिया गया, ठीक। तो वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, वांसी गार्डन डीसी में स्थित है, ठीक। तो आरबीआई के गवर्नर पूछ लिया गया था, तो शक्तिकांत दास ट्वेंटी फाइव नंबर के हैं, ठीक। आप लोग करेक्ट करके आए होंगे अगर मुझे आप लोग स्टार्टिंग से फॉलो करते आए होंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, सूर्य का ताप किससे मापते हैं, तो देखिए सूर्य का ताप मापते हैं विकिरण तापमापी से, ठीक, विकिरण तापमापी से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा रक्त समूह सबको रक्त दे सकता है, ठीक है, आपको इसमें बताना है कि कौन सा ग्रुप तो होता है, जो ग्रुप होता है वो सबको ब्लड दे सकता है, तो वो ऐसा ग्रुप है जो सबको ब्लड दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म। तो देखिए कोविड का जो फुल फॉर्म होता है कोरोना वायरस डिजीज, ठीक, ये तो मार्च से स्टार्ट हो गया था इसलिए ये क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो मेरे हिसाब से संभावना नहीं थी कि ये कोरोना से पूछा जाएगा क्वेश्चन, बट पूछ लिया गया, आप लोग कर लिए होंगे मैं आशा करता हूँ। तो ये बहुत से सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था थल सेना के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, ठीक, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, थल सेना के अध्यक्ष कौन है, एम नरवाने, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था, ये सब तो आप लोग कर ही लोगे, ठीक। उसके बाद पूछा गया था एनसीईआरटी के निदेशक, तो देखिए एनसीईआरटी के निदेशक हैं ऋषिकेश सेनापति, ठीक है, एनसीईआरटी के निदेशक कौन है, ऋषिकेश सेनापति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ऑस्ट्रेलिया ओपन पुरुष, इसको भी मैंने करवाया था। 2020 का ऑस्ट्रेलियाई ओपन पुरुष किसने जीता था, जोकोविच, ठीक है, 2020 का ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता था, जोकोविच। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाते हैं, तो देखिए भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, यानी कि उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, और ये अपना जो शपथ जब त्यागते हैं तो उपराष्ट्रपति को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका मौलिक अधिकार बीस किस भाग में है, इसको भी मैंने करवाया था। तो मौलिक अधिकार आपका भाग थर्ड में है, भाग तीन में। तो ये थे जीके के आपके क्वेश्चन पूछे गए थे, थर्टी टू क्वेश्चंस मुझे मिले हैं। तो और अगर आप लोगों को क्वेश्चंस मालूम हो, उसका आंसर आप लोगों को कंफ्यूजन में लग रहा हो कि इसका ये होगा इसका यो होगा, तो आप लोग नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे व्हाट्सअप नंबर पे आप अपना क्वेश्चन भेज सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी क्वेश्चंस टाइप करके भेज सकते हैं, मैं आप लोगों को उसका सही जवाब दूंगा। अब हम हिंदी स्टार्ट करते हैं। हिंदी में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, तो हिंदी में आप लोग देख सकते हैं छायावादी युग के प्रवर्तक कौन है, पहला क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक। तो छायावादी युग के प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था विलोम शब्द से, अंबर का विलोम शब्द है, ठीक, ये भी लूसेंट से ही आया, ठीक है। सारे क्वेश्चंस जो हिंदी के आए हैं सारे लूसेंट से ही आए हैं, अधिकतर जीके भी सारे लूसेंट से आए हैं। अगर आप लोग लूसेंट पढ़ के गए होंगे तो पूरा पचास में पैंतालीस करके आएंगे, ठीक है।
अंबर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अवनी, जो कि ये लूसेंट में किस तरह से दिया गया था, अवनी का विलोम शब्द क्या होता है, तो अवनी का विलोम शब्द अंबर होता है, इसका अपोजिट दे दिया गया था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उड्डयन का संधि विच्छेद क्या होगा। बहुत ही सिंपल है, तो इसको मैंने करवाया था। उड्डयन का संधि विच्छेद क्या होगा है, उत धन डैन, ठीक। यहाँ पे हलंत लगा है, ठीक, ध्यान दीजिएगा। आप लोग क्या करके आए आप लोग बताइएगा। पावक का संधि विच्छेद क्या है, ठीक, पावक का, तो पावक का संधि विच्छेद है पौधन अक, ठीक है। उसके बाद है महोत्सव का संधि विच्छेद। देखिए संधि विच्छेद में बताया था कि तीन से चार क्वेश्चन आएंगे और तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, चार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक। तो महोत्सव का जो संधि विच्छेद होगा महाधन उत्सव, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका समास से है कि पुरुषोत्तम में कौन सा समास है, ठीक। पुरुषोत्तम में जो आपका समास है वो है कर्मधारय समास, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बहुमुख में कौन सा समास है, तो देखिए बहुमुख में आपका है अव्ययी भाव समास, ठीक, बहुमुख में आपका अव्ययी भाव समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रताई में प्रत्यय है, आपको इसमें रताई का प्रत्यय बताना है, तो रताई में प्रत्यय आपका ई हो जाएगा, ठीक। <coughs> उसके बाद हिंदी का पहले कवि कौन थे, सराहपा, ठीक, कौन थे, सराहपा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उज्ज्वल का संधि होगा, उज्ज्वल का संधि क्या होगा, उत धन ज्वल। यहाँ पे आप लोग देखिएगा वा में आधा जा लगेगा, ठीक। आप लोग क्या करके आए हैं आप लोग अपना आंसर बताइएगा। उसके बाद है कामायनी किसकी रचना है, तो देखिए कामायनी जयशंकर प्रसाद की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि आलू किस भाषा का शब्द है, तो देखिए यह आलू पुर्तगाली भाषा का शब्द है, ठीक। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, तो आलू पुर्त, कुछ लोग बता रहे थे कि पुर्तगीज भी ऑप्शन में था, तो इसी में इसीलिए मैंने इसको पुर्तगीज लिख दिया, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका पृथ्वी कौन सा शब्द है, ठीक। तो उसमें आपके ऑप्शन जो दिए गए थे तत्सम तद्भव ये सब दिए गए थे, तो जो आपका पृथ्वी शब्द है वो है तत्सम शब्द, ठीक, याद रखिएगा। उसके बाद जो पूछा गया था सारिका पत्रिका, इसके संपादक कौन है, ठीक। तो इसके जो संपादक थे सारिका पत्रिका के कमलेश्वर थे, ठीक है, इसके संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मुहावरा साहब का कि गूलर का फूल होना, ठीक है, गूलर के फूल होने का अर्थ क्या है, दुर्लभ होना, ठीक है, ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका कि भारत में शिक्षा प्रणाली कब लागू की गई, तो देखिए भारत में शिक्षा प्रणाली लागू की गई थी 1986 में, 1986 में, ठीक है, 1986 में। उसके बाद रहीम किसके दरबारी कवि थे, तो देखिए रहीम अकबर के दरबारी कवि थे, ठीक है। उसके बाद पूछा गया था आपका क्वेश्चन कि दक्षिण भारत में हिंदी का हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, दक्षिण भारत में हिंदी का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, तो इसका मुख्यालय है मद्रास में, इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद फिर देखिए आप लोग संधि से एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि सदानंद में जो संधि विच्छेद होगा क्या होगा, शतधन आनंद इसका संधि विच्छेद होगा, ठीक।
तो ये था जीके एंड हिंदी के क्वेश्चंस एंड आप लोग आंसर की सटीक है। अगर आप लोगों को क्वेश्चंस याद हैं, एग्जाम में करके आए, जो कंफ्यूजन है कि हमारा कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो आप लोग इस वीडियो के माध्यम से अपना सारा मैच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं दोनों मीटिंग में, ठीक, दोनों मीटिंग में आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। अगर आप लोगों को किसी क्वेश्चंस में कंफ्यूजन है कि हमारा ये क्वेश्चंस अभी गड़बड़ है, गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है, तो आप लोग उस क्वेश्चन को टाइप करें कमेंट में फटाफट। पर्सनली पूछना है तो नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे क्वेश्चंस भेज के पूछ सकते हैं कि इसका जवाब क्या होगा, तो मैं आपको उसका आंसर दूंगा। तो अपना अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, ठीक, कमेंट बॉक्स में। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा, आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो हमारा पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। लाल कलर के बटन को दबाकर काला कर दें और बगल में घंटी वाली बटन को दबा दें ऑल में, जिससे आने वाली यूपी बीएड से रिलेटेड्स जो भी वीडियो बनाऊं, काउंसलिंग एंड एडमिशन से रिलेटेड्स, उसकी जानकारी आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि आपका एग्ज़ाम हो गया है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अब लगेंगे आपके, क्या-क्या प्रक्रिया होती है, हालांकि अभी तक तो आप लोगों को जानकारी थी कि कैसे क्या होता है, बट अब जो मेन जानकारी होती है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स बनवाने होते हैं, कितने दिन में बनते हैं, तो उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। मैं तीन से चार दिन के अंदर ही वीडियोज लाऊंगा डॉक्यूमेंट्स वाली, क्या-क्या करना पड़ता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स बनवाने होते हैं, काउंसलिंग में कितना खर्चा होता है टोटल, और आपकी कट ऑफ की वीडियो लेकर आऊँगा। तो ये सारी वीडियोज आपको चैनल को सब्सक्राइब करने पर ही मिलेंगी, ठीक। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। लास्ट में एक बार कह रहा हूँ कि आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, ठीक। इससे मैं आपकी कट ऑफ बता सकूँगी कि गवर्नमेंट कॉलेज की कट ऑफ कितनी जाएगी एंड प्राइवेट कॉलेज की कितनी कट ऑफ जाएगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।